हेलो, आज हम बात करेंगे सीरम प्रोलैक्टिन टेस्ट की। प्रोलैक्टिन क्या होता है, सीरम प्रोलैक्टिन टेस्ट क्यों किया जाता है, कैसे किया जाता है, इस सब के विषय में बेसिक जानकारी मैं आपको दूंगी। प्रोलैक्टिन क्या है? प्रोलैक्टिन एक नॉर्मल हार्मोन है जो कि ब्रेस्ट टिश्यू में दूध बनाने के लिए चाहिए। सीरम प्रोलैक्टिन टेस्ट क्यों किया जाता है? यदि फीमेल को ग्लैक्टोरिया हो, ग्लैक्टोरिया मतलब एबनॉर्मल लैक्टेशन हो जबकि वो प्रेग्नेंट ना हो या कि कोई छोटा बच्चा ना हो, उसे ग्लैक्टोरिया कहते हैं। इसके अलावा यदि फीमेल को अनएक्सप्लेन्ड हेडेक हो, एमेनोरिया हो या इनफर्टिलिटी हो तो भी यह टेस्ट करने के लिए कहा जा सकता है। मेल पेशेंट्स में यदि विजुअल डिस्टर्बेंस हो, अनएक्सप्लेन्ड हेडेक हो, बॉडी हेयर कम हो, लॉस ऑफ लिबिडो हो तो भी यह टेस्ट करने के लिए कहा जा सकता है। यह टेस्ट कैसे किया जाता है? इस टेस्ट के लिए एक ब्लड सैंपल की आवश्यकता होती है जो कि पेशेंट के बाजू से लिया जाता है। क्या इस टेस्ट से पहले कोई खास प्रिकॉशन लिया जाता है? आमतौर पे इस टेस्ट के लिए किसी खास प्रिकॉशन की ज़रूरत नहीं है। सैंपल किसी भी समय पेशेंट की सुविधा के मुताबिक लिया जा सकता है। सीरम प्रोलैक्टिन के नॉर्मल वैल्यूज क्या हैं? महिलाओं के लिए normal values less than 35 nanograms per millilitre हैं और पुरुष पेशेंट्स के लिए normal values less than 15 nanograms per millilitre है। प्रेग्नेंट फीमेल्स के लिए नॉर्मल वैल्यूज 35 से लेके 386 नैनोग्राम्स पर मिलीलीटर तक हो सकते हैं, लेकिन ये सभी वैल्यूज अलग-अलग लेबोरेटरीज में थोड़े बहुत ऊपर नीचे हो सकते हैं। सीरम प्रोलैक्टिन बढ़ने के क्या कारण हो सकते हैं? आमतौर पे सीरम प्रोलैक्टिन बढ़ने का कारण स्ट्रेस रहता है। इसके अलावा लिवर डिजीज, किडनी डिजीज और कुछ किस्म के ब्रेन ट्यूमर्स में भी सीरम प्रोलैक्टिन बढ़ सकता है। क्या कुछ दवाइयां खाने से सीरम प्रोलैक्टिन बढ़ सकता है? कुछ साइकेट्रिक दवाइयां जैसे हेलोपेरिडोल खाने से सीरम प्रोलैक्टिन बढ़ सकता है। इसके अलावा अन्य दवाइयां जैसे मेटोक्लोप्रामाइड खाने से भी सीरम प्रोलैक्टिन बढ़ सकता है।